हेलो बच्चों, वेलकम तो माई क्लास, आज हम लोग बात करने जा रहे हैं एक टॉपिक के बारे में जो है आपका रिफ्लेक्स एक्शन और रिफ्लेक्स आर्क, देखें यह आपका चाप्टर निूरल कंट्रोल और कॉडिनेशन में था, यह टॉपिक के, मिन्स इस चाप्ट तो अगर हम लोग सिंपल टर्म्स में बच्चों बात करें ठीक है, यानि कि इसकी डेफिनेशन की बात करें तो रिफ्लेक्स एक्शन बिसिकली क्या होता है तो रिफ्लेक्स आर्क बिसिकली होता क्या है अब अप सुचे रहें, जियों कैसे। इसका मतलब यूरहें तो बच्चों मैं आपको इसका मतलब समझ़ाती है इसका मतलब क्या होता है qu is the definition of your Reflex action और समझे ऀसले, कि ए अपके आत्यूंज किins lyc can का करेंगे कण्ट्रोल रहे कैसे करेंगि आपको हाथ खुलना है पूरा मैं फिंगर्स भनी चारीओ फिलगई खो फिल like ट्रहें फिंगर को Monkey कर लिया तो ऐसए करके यह टर्न कर लिया यह कर लिया फिस्ट फारम कर ली तो यह वह गया मतलब व्याенaliśmy理 तो इनको मैंने अपने जो मैं चारी हूं वैसे कर लिए वैसे हाथ पैर ऐसे आप कह सकते हैं तो यह क्या हो गई वालेंटरी मसल्स बचों उन मसल्स को कहते हैं जिन पर आपका कंट्रोल हो ठीक है यानि कि कहलो कि आपके अकॉर्डिंग यह मसल्स आप मूफ करेंगे ठीक है यह समझ में आ गया अब इन वॉलेंटरी आक्शन्स की बात इन वॉलेंटरी आक्शन्स बचों उन एक्शन्स को कहते हैं जो सडेन एक्शन्स होते हैं यानि कि आपने सोचा नहीं हो और वह फॉरण हो गया हो मतलब सडेन एक्शन्स आपके सामने सडेन एक्शन्स आप परफॉर्म कर जाते हो ठीक है और आपके वॉलेंटरी मसल्स होते हैं यानि कि जो आपके मसल्स कंट्रोल में वह मतलब आपके कंट्रोल में ना होके वह सडेन एक्शन्स को कर देती हैं अब अभी आपको समझने हैं आब मैं जैसे चाय को मैंने हाथ लगा, मैं फॉरन ऐसे घटा लिया, कि नहीं नहीं नहीं, यारी चाय से जल गई, ठीके, तो इसको क्या बोलते हैं, इसको ही तो बच्चों रिफ्लेक्स आक्शन बोलते हैं, सडेन अक्शन, यानि कि मैंने चाय के कप को छुआ, मैंने का, आ, ये जलना है ठीक है उसके बाद मैंने अपना हाथ खीच लिया अपना फॉरन हाटा लिया तो वह एकदम सडेन था ठीक है सडेन चीज थी जो मैंने करी तो उसी को हम लोग और रिफ्लेक्स एक्षिन बोलते हैं अब समझ में आ रहा होगा आपको देखो यहां पर आपके न्सी आडी में डायग्राम गीवेल है इस डायग्राम में आपका दिखा रहे है कि स्ट्यूमिलस में क्या दिया गया है कील ठीक है यानि कि एक नेल दिया हुआ है आपने नेल क आपके इन्वालेंट्री आक्षिन को परफॉर्म कर जाएं आप समझ में आ गया होगा कि मैं क्या कह रही हूं ठीक है यानि कि जैसे ही आपने इस नेल के उपर यानि कि जैसे इस कील के उपर पढ़ा आपका वैसे आपने पैर को पीछे खीच लिया तो इसको हम लोग क्या आपके ब्रें तक नहीं स्पाइनल कोड तक सिगनल गया और वहां से आपको कि नहीं आपको खीचना है अपने पैर को हटाना है तो फॉरन एकदम सब्सक्राइन अपने ले लिए उसी को हम लोग रिफ्लेक्स अक्षिन बोलेंगे अब देगो रिफ्लेक्स अक्षिन में विच चाम से ना कॉंटाक्ट विद ऑब्जेक्स विच एक्स्ट्रीमली होट पॉंटेज चिके और अनिमल्स डाटर स्केरी और पॉइजनस तो यहां पर आपने क्या देखा कि अप सडें विड्रॉव कर लेते हैं अपनी बोडी पार्ट को जैसे आप देखते हो कि कोई ऑ आपके लिए वह क्या है लाइफ थ्रेड निंग राइट तो यही चीज ए एंटार पॉस्ट प्रोसेस फ्रस्पांस तो पैरिफरल नर्वस स्ट्यूमिलेशन ताट अकर्स इन्वालें ट्री यानिकि आपका जितना भी नर्वस पैरिफरल पी एनस जो होता है वह क्या करता ह दूंशन को परफॉर्म कर जाता है विद दाउट कॉंशेश एफर्ट और थौट यानि कि यहां पर पहले सोचते समझते नहीं और फॉरन क्या होते सदैन एक्षिन करते ओर इंवाल में इन्वाल में आफ पार्ट आफ उप दा सेंट्रल नर्वस स्ट्प्र सिस्टम उपलो अब बच्चों यहां पर दिखो यह तो मैंने आपको बता दिया ना कि रिफ्लेक्स अक्षिन क्या होगा रिफ्लेक्स अक्षिन मतलब आपने कुछी भी ऐसे गराम ठंडे किसी भी चीज़ पे आपने पैर या हाथ कुछी भी रखा और सड़न्ली आपने उसको खीच लिया यानि कि वापस कर दिया ठीक है तो उसको बच्चों रिफ्लेक्स अक्षिन बोलते हैं यह जो पूरा पाथवे होगा यानि कि इसमें कौन सी मसल्स इंवाल्व है कहां पे सिगनल जा रहा है कहां से आपकी वापस से सिगनल को ट्रांस्मिट करा गया यानि कि बॉड़ी पार तक उस पूरे पाथवे को बच्चों हम लोग बोलते हैं रिफ्लेक्स आर्क अभी मैं आपको रिफ्लेक्स अक्षिन फिर से एक बार डाइग्राम में समझाओंगे तो आपको समझ में आजेगा यहां पर देख लो आपको लिखा क्या है दो रिफ्लेक्स पाथवे कंप्रा कहां से आपके sensory organs और transmit करते हैं impulses वाया dorsal love route into the CNS यानि कि जो आपके efferent neuron होते हैं वो sensory organs यानि कि जो signals होते हैं आपके sensory organs है यानि कि touch आपको पता होगा की taste है टाच है यह सारी चीज़ों जो होते हैं वहां से यह receive करके आपके जो sensory organs होते हैं यह कहां पर बेजेंगे आपके जो efferent neurons होंगे वो बेजेंगे आपके central nervous system में CNS में ठीक है फिर CNS से क्या होगा वापस से आपके पास जो आपने वहां पर क्या होगा process होगा process के बाद वापस से signal send होंगे stimulus के लिए जो आपका stimulus जैसे कि कोई कील है या कोई hot object है तो इसके लिए जो response होगा ना वो जो होगा वो आपका क्या करेगा उसके लिए आपका efferent neurons काम करेंगे यानि कि उस response को carry करेंगे आपके efferent neuron यानि कि आपके spinal cord पे message किया उसको signals को transmit करेगा वापस body तक और आपके efferent neuron यानि कि जो भी पार्ट आपका effect हुआ है यानि कि जिसको आपको हटाना है वहां से आपके signals कहां से आएंगे neuron जो आपका efferent neuron से वो carry करेगा cns से आपके factor तक तो यह बास समझ में आगए कि तो stimulus and response that forms a reflex arc यहां पर फीगर में आपका given है अब यहां पर एक चीज़ यहां पर देख लो कि मैंने आपको बताया ना effect efferent sorry efferent neuron efferent neuron के आपकी मैंने definition लिख कर अखी हुई इसको भी इंपर दहां से देख लेना neurons that carry information from the sensory receptors यानि कि ऐसे neurons जो carry करते information को sensory receptor से ठीक है यानि कि कोई भी आगर हो गया पका skin भी तो होता है ठीक है तो क्या हो गया आपने वहां पे information को carry करा और उसके बाद आप उसको transmit कहां करोगे cns में करोगे ठीक है to all the body parts towards the यानि कि पूरी body के पार्ट से लेकर आप कहां बेजोगे cns से तो simple से बात है कि efferent neuron क्या करते हैं आपके signals को ले जाने का काम करते है central nervous system तक और efferent उसको opposite काम करते है यानि कि central nervous system से वापस body तक यानि कि जो भी stimulus उसके लिए response को लाते हैं तो यहां पर फ्रेंड की भी definition लिखी हुए यह ऐसे neurons होते हैं जो carry motor information away from cns to muscles और glands of the body तो यहां पर आपको I hope clear हो गया होगा अब आपको मैं समझाना चाहती हूँ इस diagram के थुरू अब इस diagram को धिहान से देखना क्यास तो आपने यहां पर देखा कि stimulus यानि कि stimulus आपका कोई एक कील है जिसको नगनेल बोलते हैं ठीक है तो यहां पर कील है आपके पैर उसके उपर पड़ा यानि कि अगर आपका foot उसके उपर पड़ेगा तो obviously बात आपको hurt होगा hard होगा तो क्या होगा sudden response शो करोगे नंगे योगे टो कील कि आपके अज्वान के के लिए क्या होगा मैसेज कहां bag Richt Her knitting पन प्रॉक्त मैंने अपर आपको इस पेफ नियॉरोंगों में तो पैफंट तो को एक्टिवा ऐजए नेरिक्टियों में गेड़ोन कांद लिएयरुज व्य्कटियों महाई हों hurts यहां पर लिका हैं इंटर नीरों टूपमों मैं आपको समझान की कि इंटर नीड होते हैं गार पजिंटो सॉय पर पड़ेंगे शबंक्र पुवद्भिश स्ट सिंटर लिखा हां इसनल कि अपरेंट नागीस कंट एक्ट नागल नाद को तो आपके quarterly neurons आपके impulses इसको लेकर जाएंगे इंपुस सीग्नल को लेकर जाएंगे डॉसली रूट कें लिए करनेट करता है ठीके वहाँ पर प्सक्ति होंगे वह सीग्नला को. leurs Better neurons को वापस लेकर जाएंगे if इफैरेंट नियूरों के यहारां वापस उसी एरिया पर जाएगा जहां पे आपके चोट लगी होगी जहां पर अपर आप आप फॉरन क्या होगे बांडम अपने पैर को पीछे कर लोगे तो इही आपका डाइग्राम आपसे कह रहा है तो बैसिकली होते हैं वो एक दूसरे के साथ वॉर्क करते हैं लेकिन वा करते हैं जाने कि साथ पर काम करते हैं क्योंकि उसको इसके इसको के लिए वह नोट engaged ला होते लिए यहां इंटर neurons present होते यानि कि जो आपका different path ही होता है different neurons होते है different neurons आपके signals को ले कर तो आते हैं लेकिन connections की भी तो जरुवत है तो वहाँ पर क्या present होगा आपका inter neurons तो inter neurons को बच्चों associated neurons भी कहते हैं ठीक है तो associated neurons जो होंगे वो आपको दोनों के बीच में connection प्रोवाइट करेंगे फिर signals वापस जाएगा आपके motor neuron में motor neuron से जो different neurons present होंगे different उसको क्यारी करेंगे और वापस आपके पास लाएंगे ठीक है तो आई होप आपका यह समझ में आ गया होगा अब बच्चों एक मैं आपको यह भी बताना चाहते हूं कि यहां पर हम लोग ने इस spinal cord की बात करी ठीक है यह भी ब्रेन की बात नहीं करें तो बच्चों सिंगनल जो होते हैं वह दोनों के पास जाते हैं कि स्पाइनल कॉस्ट के पास भी जाते हैं ब्रेन के पास भी जाते लेकिन जब आपको सब्सक्राइन funk होता है ठीक है तो सब्सक्राइब भी सब्सक्राइब गर्रहताoberчи तो वह पूंट इसीयू कोई चाह चाह से जलगॉए ठीक है राई तो यहीं हाथ को में और सबस्क्राइब करूगे अगर शीपनल पर इसे करोगे अगर सिगनल जो होंगे आपके था पिर सपाइनल कोड पे ना जाकर आपके ब्रेन पर जाएंगे तो ब्रेन बाइं तो दूर पहुझिया ब्रेन के पास जाएंगे डिफरेंट पास जाएंगे उसके बाद पर प्रोसेसिंग होगी फिर उसके बाद पिर वहां पर रिस्पॉंच होगा फिर ग्लैंट से अक्टिव होंगे फिर वहां से आएगा तो इतनी देर में तो आप इंजर्ड हो जाओगे न ठीके इसलिए आपका इस्पाइनल को और फॉरन रिस्पॉंच प्रोड्यूस कर देता है मिली सेकेंड में रिस्पॉंच आजाता है तो यह अक्तर आप देखते हो ना कोई कीड़ा है जैसे सब्सक्राइब चुटे-चुटे कीड़े होते हैं उड़ रहे होते हैं ठीके जैसे आप सोच के नहीं करते हो लेकिन वह सब्सक्राइब रिस्पॉंच होता है यानि कि वहां पर वॉलेंट्री मसल्स आपके एक्टिव हो जाती इन वॉलेंट्री आक्शन के लिए तो आपको यह क्लियर हो गया होगा इसका एक्जांपल में एक और देती हो जैसे कि आप अगर लिए कर गया है तो वहां पर अपने अपको संभाल नहीं पाते हो तो वहां पर क्या होता है अपको पता होता है अगर आप उस चीज-स को सीख लेते हो यानि कि आपको पता होता है कि कैसे चलाई जाती फिर सडेंग आपके आप जिसे सब्पोस्ट कर रहे हैं और के सामने कोई डॉग आ गया कोई आनिमल आ गया तो फॉरें आप ब्रेक लगा देते हो ना तो वहांपे क्या हुता है। इन्वॉलेंटरी डी अक्षों होते हैं इस अपकी जदी भी व्रॉल्स्रस वह चाती है। तो सिंपल सा आपका यही था reflex action and reflex arc तो reflex action जो आपने action परफॉर्म कर रहा है उसको हम लोग reflex action बोलेंगे reflex arc क्या है आपका यह जो पूरा pathway यानि कि afferent neurons आपके अक्टिव हुए इफ्रेंट न्यूरोंस आपके इंटर न्यूरोंस आपके मोटर न्यूरोंस जो भी pathway में आपके work करें हैं इस pathway को all over the pathway कि आपका afferent से लेकर आपके spinal cord से लेकर आपका यानि कि आपके cns के पास जा कि फ्रेंट तक तो उस pathway को हम लोग reflex arc बोलेंगे तो बच्चों यहाँ पर आपका chapter complete हो गया यह आपका एक topic बचा हुआ था जो मैंने करा दिया है ठीक है तो अब हम लोग मिलते हैं next video में next chapter के साथ तो आज के लिए बस इतना ही thank you